हेलो डियर, हेलो डियर, वेलकम टू केसल कैंपस आज बात करेंगे हमारे नहीं जॉब अपडेट में जो कि बिहार सरकार रजस्व यूम भूमी सुधार विभाग के तरफ से एक वेकेंसी आई है अमीन की तो जो इसमें qualification मागा गया है, 12th मागा गया है तो अगर आप 12th वाले job के लिए interested हैं या फिर भरना चाहते हैं तो देखें नहीं तो आप वीडियो के यहां पर skip कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं और जो इसमें grade पर है, 2000 है और जो salary है 5200 से 20200 वाला salary है तो अगर आप interested हैं तो देखें, नहीं तो यहीं पर आप वीडियो को quit कर दें और चलो इसके बारे में आगे बात करते हैं कि इसमें qualification क्या चाहिए, कौन भर सकता है कितने marks के exam होंगे, exam होगा कि नहीं होगा, क्या selection procedure होगा कितनी fee लग रही है, क्या क्या date है, कब तक apply कर सकते हैं तो चली आगे बढ़ते हैं इसमें तो सबसे पहले जो देखेंगे और इसकी last date जो है apply करने की 22 of January 2020 मतलब 22 January तक है, अगले साल तक और जो इसमें list of document मतलब की चाहिए, तो उसमें जो intermediate metric का certificate होगा चाहिए था कि आपका, आप अपना date of birth उसमें से देख सकें और यह जो list of documents है, document verification का time चाहिए, आप अभी इतना ज़्यादा attention नाल है, और जिसमें star mark है वो तो चाहिए ही चाहिए अगर आपको अरक्षण चाहिए तो जाती पर्मारपत्र चाहिए ही और आई पर्मारपत्र चाहिए, अगर आपको EWS वो रहा है फिर OBC डाल रखा है नॉन क्रिमी लेवर में ठीक है और आगे देखते हैं फिर तो इसमें आगे आजाएं तो कितनी vacancies है तो vacancies सबसे पहले देख लेते हैं सब्सक्राइब के लिए फिर OBC के लिए, SC के लिए, ST के लिए आप देख सकते हैं जैसा कि स्क्रीन पर और फिर इसमें जो grade पर जैसा कि मैं बता चुका हूँ 2000 है और salary जो है 5200 से 20200 वाला है तो अब एक अच्छी job है आपके लिए अगर apply करना है तो कर सकते हैं यह इसमें ज किसी मन्यता प्राप्त बोर्ड से अपकी 12th की डिग्री होनी चाहिए या फिर उससे related उसके समकक्स कोई डिग्री होनी चाहिए और जो इसमें है कि इंडियन नेशनल वाले सिर्फ अफलाई कर सकते हैं मतलब कि नेपाल ओगर वाले बहुत सारे job में अलाउग होते हैं लेकि जो general candidate है और different categories के लिए छूट है जैसे कि OBC के लिए 3 years, SCST के लिए 5 years इस टाइप से तो आप जैसा कि screen पे देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं तो जो बिहार के candidates हैं उनको ही सिर्फ आरक्षण मिलेगा दूसरे state वालोक आरक्षण नहीं मिलेगा हर state में ऐसा ही होता है आपको पता है और बात करेंगे जो इसमें एक्जाम होगा वो CBT होगा मतलब कि computer based test होगा और जिसमें कि आपक जेनरल knowledge, current affairs और जेनरल science और जेनरल हिंदी रहेगा और second part में आपका जो रहेगा जेनरल mathematics रहेगा 25 marks का मतलब total 75 marks का जो है आपका एक्चाम होगा और फिर उसके बाद से 25 marks का आपका जो होगा वो experience के अधार पे मिलेगा मतलब कि 75 marks और प्लस 25 marks किसका experience मतलब कि अनुभा होग तो 100 marks पे आपका जो है merit बनेगा और सिर्फ इसमें return पे ही merit बन जाएगा और दस गुना candidates को select हिया जाएगा और उसके बाद से जो आपका document verification के लिए बुलाया जाएगा उसके बाद फिर merit list आएगी जो इसमें ओधी होगी परिस्टा की मतलब कि जो आपको time में लेगा 75 question को solve करने के लिए दो घंटे 15 मिनिट मिलेंगे online exam होगा online apply करना है इसका इसे देख सकते हैं कि किस तरह apply करना step 1 में registration करना step 2 में basic अपने का जो है कि को मतलब कि क्या आप करते हैं अभी student है एक service man है data birth क्या है सब सारे भरना है उसके बाद step 3 में educational qualification बरना step 4 में walk experience डालना step 5 में photo upload करना step 6 में preview your application देखके उसके बाद finally submit करना और payment कर देना है और चलान के से भी payment कर सकते हैं online भी payment कर सकते हैं कहां से apply करना है जैसा कि नहीं रता दूँ आपको apply करने के लिए आपको www.bcecboard.bhar.gov.in पर जाना होगा और इस पर apply section पर जाना होगा जाके आपको एक पोर्टल पर मिले गाउन पोर्टल पर की अमीन के लिए apply करने के लिए आप देख सकते हैं इस website पर जाके जो give नहीं आप लगता है और अगर debit card से pay करते हैं तो generally zero fee होता है कि credit card से कुछ लगता है उसके बाद print करके रखना अगला स्टेप में यह सब बता रखा आपको रखना है तो रख लेना अच्छा रहता है future के लिए अगर कुछ भूल लेया प्रेस्टेशन अगर नमबर तो इसके स्टार्टिंग डेट है और 23 ओफ दिसंबर से लेके 22 ओफ जनुवरी तक है अज से यह स्टार्ट हो रहा है यह फॉम तो अभी तो लिंक स्टार्ट नहीं हो है लेकिन हो जाएगा आज कभी भी तक और 22 तक अप्लाई कर सकते हैं इसको आगी इसको देखते हैं सीवीटी टू जो जो इसका सीवीटी एक्जाम होगा और 15 दो को होगा मतलब कि 15 फैब को होगा और 16 फैब को होगा दो दिन ज्यादा कंडिडेट्स हैं होंगे तो यह एक तरह से बोला जाए तो टेंटेटिव डेट है और जो एडमीट काड होगा उसी पर आपका एक्जाम सिंटर का हैं वहाँ पर मेंसेंट रहेगा आप सेम वेव साइट पर जाके अप्लाई एडमिट का डाउनलोड कर सकते हैं यह बता रख है और जो आपका टोटल मार्क्स जैसा कि मैंने बताया 75 प्लस 25 वहीं बता रख है यह इंटर्विव दे रखा है इसका मतलब इंटर्व कंडिडेट है और उसका सेलेक्शन हो गया है तो इंटर्विव नहीं होगा वैसे पूछ लेंगे का डॉकुमेंट वेरिफिकेशन में लिए होता है इंटर्विव होकर से आप डरना मत देखकी कि इंटर्विव होगा कांसलिंग टाइप का होगा आपसे कि आपका के लिए 100 रुपे रखा गया है और जो देखते हैं आगे आपकी काम की चीज़ है तो बस और कुछ तो है नहीं जो इसमें सिलेबस दिया हुआ है जानते हैं जैसा कि सेमी सिलेबस देता है कि इंडियन रिपब्लिक में इंडियन कंसिट्यूशन में मतलब पॉलिटी में तो देखा जाए तो बिहार के जो नर्मल एक्जाम सोते हैं SI के बिहार फुलिस के वहीं सिलेबस इसमें current affairs भी और आजकल trend देखा जारा है current affairs से ज्यादा question आ रहे हैं जिसके भी SI में अपने देखा होगा current affairs से बहुत सारा question आया था तो अब current affairs का त्यारी कर ले जेनरल साइंस का तो भी त्यारी करके जाए और जेनरल हिंदी आएगा तो हिंदी एक एक्स्ट्रा है जो कि बिहार इसाई में फर्स्ट स्टेज में नहीं होता है सेकंड स्टेज में आता है तो आप देख लेंगे इसको एक बार और जेनरल मैथमेटिक्स जो 25 माक्स का होगा उसका यह सिलेवस और लेकिन वहीं है कि जिसको experience होगा उसको profit मिलेगा पर year पर उसको 5 माक्स मिल जाएंगे दो साल का है तो 10 माक्स मिल जाएगा उसी टाइब से और फिर जो है जिसका एक चीज और बता दूँ जिसका 6 मा का experience है उसको एक साल का मान लिया जाएगा 6 months का experience है तो उसको 1 साल का मान लिया जाएगा और 6 months एक दिन में खम है उसको 0 experience मान लिया जाएगा मतलब कि अगर मान लिया कि 1.4 years का experience है तो आपको one year हम equivalent उन्धा जाएगा ऑगर आपका experience 2 years का experience आपको valid मान जाएगा और आपको 10 माक्स मिलेंगे ओके thank you for watching keep like and subscribe to our channel for more updates thank you